Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ्लावर नमकीन की रेसिपी। तो ये बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है। मिनिमम इंग्रेडिएंट के साथ आप इसे बना सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए दो कटोरी मैदा। मैंने मैदे को अच्छे से छान लिया है और ऐसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। उसके बाद हमें चाहिए नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार यूज़ कर सकते हो। उसके बाद हमें चाहिए अजवाइन, काली मिर्च काली मिर्च का पाउडर, इसे आप पीस के बना सकते हो। उसके बाद थोड़ा सा चाट मसाला मैंने यहाँ एवरेस्ट का यूज़ किया है। उसके बाद हमें चाहिए थोड़ा सा तेल। हमें मैदे में सब इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर लेने हैं, जैसे कि अजवाइन, चाट मसाला, नमक। और उसके बाद इसमें दो बड़े चम्मच गरम तेल डालना है और इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये मिक्सचर ड्राई ही मिक्स करना है और उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका डो बना लेना है। पानी हमेशा धीरे डालिए, पूरा एकदम से डालेंगे तो मिक्सचर लिक्विड बन जाएगा। तो इस तरह से आपको डो तैयार कर लेना है। इसके बाद इसे हमें पतली सी रोटी बनानी है। तो रोटी बहुत ज़्यादा पतली बनानी है। अगर आप जाड़ी रोटी बनाओगे तो उससे ये नमकीन सॉफ्ट बनेगी, कुरकुरे नहीं बनेगी। तो रोटी बेलने के बाद हमें अब चाहिए तीन शेप के सर्कल। तो मैंने यहाँ पे ग्लास यूज़ किया है, आप इसे बेल भी सकते हो या फिर कटोरी या ग्लास की मदद से कट कर सकते हो। तो जैसे कि वीडियो में दिखाया है, इस तरह से हमें तीन डिफरेंट साइज़ के सर्कल चाहिए। तीनों भी सर्कल एक दूसरे से थोड़े छोटे रहने चाहिए। तो मैंने इस तरह से सर्कल का सेट बना लिया है, बड़े साइज़ का, मीडियम साइज़ का और स्मॉल साइज़ का। इसके बाद जैसे आपको वीडियो में दिखाया है तो इस रोटियों को फ्लैट सरफेस पे रख के नाइफ से कट कर लेना है पूरी दिशाओं से। दूसरी रोटी के साथ भी इसी तरह से आपको कट कर लेना है और ये अच्छी से कट कर लेना है ताकि जो एंड्स रहते हैं वो अच्छे से कट हो जाए। तो मैं इसे वीडियो में दिखा रही हूँ, इस तरह से आपको अच्छी से कट कर लेना है।
इसके बाद हमें एक कटोरी में पानी लेना है और सेंटर में पानी रख, लगा के जो बड़े सर्कल से जो छोटी रोटी है उसको रख लेना है और उसके बाद अगेन पानी लगा के उससे भी छोटी रोटी को रख देना है और ऊपर से काली मिर्च लगा के इसको अच्छे से पैक कर लेना है ताकि ये निकले ना। और बाद में तेल को गरम करके इस नमकीन को तेल में डालना है। तो तेल में डालते समय ये ध्यान में रखें कि जहाँ काली मिर्च लगाई है वो पार्ट नीचे की तरफ़ ही रखना, नहीं तो ये नमकीन अच्छी से फूलेगी नहीं। तो इस नमकीन को लाइट ब्राउन होने तक आपको अच्छे से फ्राई करना है। तो ये बनके तैयार हो गई हमारी फ्लावर नमकीन। इसी तरह से आपको बचे हुए मिक्सचर को भी इसी तरह से फ्राई कर लेना है और इसकी नमकीन बनानी है। तो ये हमारी नमकीन तैयार हो गई है और आप देख सकते हो ईच लेयर डिफरेंट दिख रही है। तो ये बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है। आप इसे ट्राई करना और मुझे कमेंट्स में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। Thank you.